DPS senior secondary school Tabiji लेकर आए हैं online classes from pre nursery to class twelfth fifty percent discount on girls fees. Online admission open. Visit dpsajmer dot in.
Corona से निपटने के लिए एनडीएमए ने 31 मई तक लॉकडाउन के विस्तार का फैसला कर लिया है और इसकी घोषणा के साथ ही अब लॉकडाउन 14 दिन के लिए और बढ़ गया है और इसी के साथ सभी मंत्रालय, विभाग, राज्य सरकारों को चिट्ठी भेज दी गई है। साथ ही लॉकडाउन के नियमों का पालन करने के लिए स्पष्ट तौर पर साफ दिशा निर्देश दे दिए गए हैं। आपको बताते हैं कि एनडीएमए पहले लॉकडाउन को औपचारिक रूप से जारी करने का आदेश जारी करता है, फिर राष्ट्रीय कार्यकारी समिति लॉकडाउन के दिशा निर्देशों को फ्रेम करती है। पूरे देश में लॉकडाउन 4.0 के ऐलान के बाद गृह मंत्रालय की ओर से गाइडलाइन जारी कर दी गई है। लॉकडाउन 4.0 में घरेलू विदेशी उड़ानों को इजाज़त नहीं दी गई है। साथ ही हॉटस्पॉट एरिया में सख्ती अभी लगातार जारी रहेगी। मेट्रो सिनेमा हॉल पर पाबंदी रहेगी। इसके अलावा स्कूल कॉलेज भी पूरी तरीके से बंद रहेंगे। नई गाइडलाइन के मुताबिक रेड, ऑरेंज, ग्रीन जोन अब राज्य सरकारें तय करेंगी। सभी तरीके के पूजा स्थल बंद रहेंगे और इस बार जो ईद का त्यौहार है वो भी लॉकडाउन के दौरान ही मनाया जाएगा। इसके साथ ही कुछ ऐसी आ, सेवाएं हैं जो बंद रहेंगी, उसको हम विस्तार से आपको बता देते हैं कि जो गाइडलाइन आई है उसके अंदर क्या-क्या बताया गया है। जो सेवाएं हैं जो बंद रहेंगी उसके अंतर्गत मेट्रो रेल की सेवाएं बंद रहेगी, घरेलू और इंटरनेशनल फ्लाइट्स हैं वो पूरी तरीके से बंद रहेंगी, स्कूल कॉलेज और तमाम जो शैक्षिक शैक्षणिक और प्रशिक्षण संस्थान हैं वो बंद रहेंगे, होटल रेस्टोरेंट ये आ, इसमें स्पष्ट तौर पर ये कहा गया है कि जो जोन वाइज एरिया डिसाइड किए गए हैं रेड, ऑरेंज, ग्रीन, और जो पहले से जो 3.0 के अंदर जो गाइडलाइन जारी गई थी उसी के मुताबिक रहेंगे। और बस और रेलवे स्टेशन पर जो कैंटीन्स हैं वो अब खुल सकती हैं। साथ में cinema hall, park, swimming pool, gym, mall, जो थिएटर और इसके साथ में जो बार हैं उनको खोलने की इजाज़त नहीं दी गई है। लेकिन इसके अंदर एक केंद्र का साफ तौर पर दिशा निर्देश है कि स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स और स्टेडियम को बिना दर्शकों के खोलने की इजाज़त इसमें दे दी गई है। साथ में सभी सामाजिक, धार्मिक, खेल, सांस्कृतिक कार्यक्रमों के लिए लोगों के जमा होने पर रोक है, ये तमाम चीज़ें बंद रहेंगी और सभी जगह की जो धार्मिक जगह हैं और प्रार्थना करने की जगह हैं वो बंद रहेंगी। लेकिन इसके साथ ही जो कंटेनमेंट जोन है वहाँ पर सभी जगह को कुछ प्रतिबंधों के साथ कुछ गतिविधियों को इजाज़त भी दी गई है। जैसा कि जो पैसेंजर गाड़ियां हैं और बसों की जो आवाजाही है वो वो उनकी जो आवाजाही है वो दो राज्यों को इंटर स्टेट के लिए इजाज़त दे दी गई है। लेकिन इसके लिए दोनों राज्यों को अपने आधार पर तय करना होगा कि क्या वो दोनों राज्य आपसी सहमति से जो पैसेंजर गाड़ियां हैं और जो बसें हैं उनकी आवाजाही को लेकर तैयार हैं या नहीं है। अगर दोनों राज्यों की सहमति होगी तो आवाजाही जारी हो जाएगी। तो यानी कि हम ये कह सकते हैं कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट शुरू होने की संभावना है, लेकिन इसका जो फैसला है वो राज्यों की सरकारों को करना है। इसके साथ में किसी भी दो राज्यों के बीच पैसेंजर गाड़ियां और बसों की आवाजाही को मंजूरी दे दी गई है और ये भी राज्यों के द्वारा तय किया जाना है। लोगों की आवाजाही की भी इजाज़त है, लेकिन उसमें कुछ शर्तों को भी रखा गया है और वो शर्तें राज्य सरकार अपने अपने स्तर पर तय करेंगी कि आखिरकार कौन सा राज्य किस तरह की शर्तों के साथ में लोगों की आवाजाही को इजाज़त देता है। सामान और लोगों की आवाजाही के लिए भी स्पष्ट दिशा निर्देश दिए गए हैं। एक जो खास तौर पर दिशा निर्देश केंद्र की गाइडलाइन में जारी किया गया है वो इस बात को लेकर है कि जितने भी केंद्र शासित प्रदेश और जो सभी राज्य हैं उन तमाम राज्यों के अंदर जो खाली ट्रक हैं जिसमें हर तरह के सामान और कार्गो की आवाजाही होती है उसको इजाज़त दे दी गई है, उसमें किसी प्रकार की कोई रोक अब नहीं है। राज्यों को स्पष्ट दिशा निर्देश हैं कि किसी भी तरीके के सामान या कार की आवाजाही को भी नहीं रोका जाएगा। नाइट कर्फ्यू अभी भी लॉकडाउन 4.0 में जारी रहेगा, जिसमें शाम 7 बजे से लेकर सुबह 7 बजे तक पूरे देश में कर्फ्यू लागू रहेगा। आवश्यक गतिविधियां जो हैं वो ही केवल इस वक्त काम कर सकती हैं, उसके अलावा किसी भी शख्स की आवाजाही पर बैन रहेगा। इसको लेकर जितनी भी लोकल अथॉरिटी है वो आदेश जारी करेंगी। आईपीसी की धारा 144 भी लागू रहेगी और उसके तहत ये कार्रवाई भी की जाएगी अगर उसको कोई तोड़ने की कोशिश करता है। खासतौर से जो प्रतिबंधित की गई गतिविधियां हैं उनको छोड़कर सभी गतिविधियों की इजाज़त दे दी गई है इस गाइडलाइन के अंतर्गत। इस गाइडलाइन में एक बात का जिक्र और किया गया है कि जो बच्चे, बुजुर्ग और गर्भवती महिलाएं हैं इनकी उम्र को भी यहाँ पर डिफाइन किया गया है कि पैंसठ साल से अधिक उम्र के जो व्यक्ति हैं, जो किसी बीमारी से ग्रस्त व्यक्ति हैं या गर्भवती महिलाएं हैं और 10 वर्ष से कम उम्र के जो बच्चे हैं वो 31 मई तक घर रहेंगे, उनको बाहर आने की इजाज़त नहीं है। लेकिन अगर किसी का कोई आवश्यक काम है या स्वास्थ्य कोई कारण होता है तो ही वो बाहर निकल सकते हैं, बाकी उनको बाहर निकलने की इजाज़त नहीं दी गई है। साथ में केंद्र की गाइडलाइन में आरोग्य सेतु ऐप के ऊपर भी जोर दिया गया और कहा गया कि सभी एम्प्लॉयर्स जो हैं वो अपने एम्प्लॉय को आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करने के लिए कहेंगे, उनको आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करना होगा। जिला अधिकारियों से कहा गया है कि वे सभी मोबाइल फ़ोन पर आरोग्य सेतु एप्लीकेशन इंस्टॉल करने और नियमित रूप से ऐप पर अपनी स्वास्थ्य स्थिति को अपडेट करने की सलाह भी दी गई है। इससे उन व्यक्तियों के समय पर समय चिकित्सा की जो सुविधा है वो उपलब्ध होगी जो कि किसी प्रकार के जोखिम में हैं। इसके साथ ही नई गाइडलाइन में जो जोन डिवाइड किए गए हैं उनको अब पांच जोन में तय करने का निर्देश केंद्र सरकार ने जारी किया है। कोरोना संक्रमित जितने भी इलाके हैं वहां पर अब पांच जोन होंगे, जिसमें रेड, ग्रीन, ऑरेंज और बफर और कंटेनमेंट जोन राज्य सरकारें बनाएंगी और इसका अधिकार जो है वो राज्य सरकारों को ही दिया गया है। कंटेनमेंट जोन में केवल आवश्यक चीज़ों की सप्लाई की ही अनुमति होगी। हालांकि राजस्थान के अंदर स्थिति थोड़ी सी अलग है। राजस्थान के अंदर बहुत सारी चीज़ों के अंदर छूट दी है। राजस्थान की सरकार काफ़ी रियायतें दे रही हैं और उन्हीं रियायतों को देखते हुए ये माना जा सकता है कि लॉकडाउन 4.0 में राजस्थान की ashok gehlot सरकार और भी कई तरीके की छूट दे सकती है। लेकिन ये जो तमाम जो गाइडलाइंस की बातें हमने अभी तक आपको बताई है, अपने तमाम दर्शकों को हम बता रहे हैं, ये तमाम केंद्र की गाइडलाइन है। जो केंद्र की गाइडलाइन लॉकडाउन 4.0 को लेकर आई है वो ये वो बिंदु हैं जो उस गाइडलाइन के अंदर इन तमाम बातों का जिक्र किया गया है। लेकिन राजस्थान की सरकार और राजस्थान के मुख्यमंत्री ashok gehlot को गहलोत का आदेश आना भी बाकी है। लॉकडाउन 4.0 पर हमने देखा कि पिछली मर्तबा जब लॉकडाउन 3.0 किया गया था तब मुख्यमंत्री ashok gehlot ने साफ कर दिया था कि राजस्थान के अंदर मॉडिफाइड लॉकडाउन लागू होगा और उसी की तर्ज पर उसी बात को ध्यान में रखते हुए अभी इस बात को इस बात को देखा जा रहा है कि राजस्थान के जो मुख्यमंत्री ashok gehlot हैं वो आखिरकार राजस्थान में फोर, लॉकडाउन 4.0 को लेकर जो केंद्र की गाइडलाइन आई है उस पर राजस्थान में किस तरीके से आ, अपनी रणनीति को तैयार करते हैं और जिस तरीके से दो राज्यों के बीच में आ, बसों बसेस की आवाजाही को लेकर जिक्र किया गया है तो ये माना जा रहा है कि राजस्थान के अंदर रोडवेज की सेवा शुरू हो सकती है। उसके साथ ही कुछ और नई रियायतें भी राजस्थान में मिल सकती है। लेकिन अभी तक राजस्थान सरकार की राजस्थान सरकार केंद्र की गाइडलाइन को देख रही है, केंद्र की गाइडलाइन के ऊपर मंथन चल रहा है और इस मंथन के खत्म होने के बाद जब राजस्थान सरकार की ओर से नई गाइडलाइन आएगी तो उसके बाद ये तय, तय हो पाएगा कि आखिरकार के आखिर आखिरकार राजस्थान की जनता को मुख्यमंत्री ashok gehlot और क्या रियायत इस लॉकडाउन में देने वाले हैं।